हलो फ्रेंट्स वेल्कम टू एजुकेटर्स प्लस चलिए देखतें क्या है हमारे आज का टॉपिक है प्रोसेसिंग एननाइजिंग डेटा लास्ट वीडियो तक हमने डेटा कलेक्शन कर लिया था डिफरेंट टूल्स के वाध्यम से अब डेटा कलेक्ट हो चुका है तो अब हम किस तरीके से आगे रिसरच में प्रसीड करेंगे मतलब जो प्रदत हमने लिये हैं जो आंकड़े हमने एकट्टे किये हैं उनका किस तरीके से विशलेशन किया जाएगा तो देखिए आफ्टर कलेक्शन डेटा ओर्गनाइजेशन बहुत जरूरी है डेटा कलेक्शन और data analysis के बीच में हमारे पास आता data organization organization का मतलग यह है विवस्थित रूप से उसको रखना जिससे हम एक बैटर तरीके से analysis कर सके तो उसके लिए जो भी हमारे पास raw data आया उसकी सबसे पहला सब्सक्राइब उसकी editing करना उसको refine करना क्या questionnaire अधूरा बढ़ा हुआ क्या पूरा बढ़ा हुआ कितना चाहिए था उन सब चीजों को निकालते हुए उसको शुद्धता देना ठीक फिर उसके बाद में हम करते हैं उसकी coding ठीक अलग-अलग options के लिए अलग-अलग responses के लिए ह मैं किसी को streetaway से बांग-धि करते हैं तो वो कोड रिए अब किस तरीके से की जाती है ठीक हिंदी में कहते हैं इसको कूट लेखन अब देखे जितने आपके variables है Ray吧 आपका या तो quantitative तरीके से आपने मेजर किया या फिर क्वालिटेटिटिव तरीके से मेजर किया है ठीक है क्वान्टिटिटिटिव या संख्यात्मग अगर आपका वेरियेबल है तो वह दो तरीके से हो सकता है continuous हो सकता है, discrete हो सकता है, मैंने continuous और discrete आपको पहले पढ़ाए हुआ है, ठीक है, अब जो data quantitative होगा, वो दो levels के ऊपर measure किया गया होगा, मैंने levels of measurement भी करा है आपको, तो यहाँ से question बनता है कि quantitative data जो है, वो या तो interval level पर होगा, या फिर ratio पर, या तो अंतराल इस्तर पर, या फिर ratio अनुपातिक इस्तर पर, जो आपका qualitative data है, qualitative data को आप categorical data बोलते हैं, और categories में किस तरीके से उसको define करते हैं, आप चलिए, low हो गया, average हो गया, high हो गया, इस तरीके से आपने उसको इखटा किया, तो उसकी coding किस तरीके से करेंगे, तो वो scale होगा, nominal scale या ordinal scale, पहले तो nominal जहा पर हम ranking से उसको व्यवस्थित करते, तो इन चीज़ों को धान में रखते हैं, हमने कर लिए अपनी coding, अब आगे बढ़ते जरा, अब classification किस तरीकी से किया गया है, अलग-अलग levels पे लिए हमने, या तो data हमारा एकदम simple data है, ज्यादा manifold data नहीं है, ज्यादा उसमें strata नहीं है ज्यादा complex नहीं है, तो वो easily classify हो गया, और अगर manifold data है, तो जितने आपने strata लिए हैं, जितना complexity के basis पर data है, जितने उपसमू है उसमें, उन उपसमू के आधार पर हमने उसको classify कर लिया, ठीक है, now, tabulation बहुत जरूरी है, ठीक है, देखे, tabular form हो, histogram हो, वजायव हो, ठीक, pie chart ह किसी और तरीके से जब आप data को tabulate करते हैं, तो tabulated data आपको एक बहुत अच्छी picture देता, आपको बहुत अच्छा analysis करने की, analysis करने की आजादी देता, ठीक है, इसलिए tabulation बहुत जरूरी है, तो अभी तक हमने क्या कर लिया, अभी तक हमने अपना data collect करके उसका organization कर लिया है, tab tabular form है, coding कर ली है, ठीक है, अब हम को चाहिए उसकी scoring करना, ठीक है, अब किस तरीके से scoring करें, और scoring करने के बाद में क्या करना है, वो जानते है, data दो तरीके से था हमारे बस, अब analysis किस तरीके से किया जाए, अब दीखो, analysis है according to nature of the data collected, जिस तरीके का data है, जैसा data, अगर qualitative data है आपका, तो उसमें numbers कम होगे, उसमें language होगी, content होगा, एक narrative build हो रहा होगा, आपने observation करी है, तो observation अपनी लिखी होगी, अब उस observation का आप analysis करेंगे, आपने interview लिया है, तो उस interview की script को type करके, आप उसमें word sorter से ये देखेंगे, कि ये शब्द इसने कितने बार बोला, और qualitative analysis कर में के बहुत से आजकल software भी आ चुक है, सेम इसी तरीके से अगर आपका data numbers की form में है, संक्यात्मक में है, interval या ratio scale के ऊपर है, तो उसमें आप numbers की मदद से statistics की help से किस तरीके से analysis करेंगे, तो वो चीज़ समझते है, पहले मैं लेता हूँ qualitative data, गुणात्मक जहां पे चीज़े शब्दों में है, ठीक है, सबसे पहले तो आपको identify कर ली main theme, main theme आपने identify कर ली, मतलब मुख्य विश्यों को इस पस्ट करना कि basically, जो narrative हम लेके चले थे, जो variable हम लेकर के चले थे, उसकी main theme किस तरीके से आगे बढ़ेगी, now, assign codes to the main theme, अब ये जो main theme है और जो इसकी sub themes है, उन के लिए आप quoting करते हैं, जैसे मैंने बोले ना, आप suppose करिये, आप woman empowerment पर बात कर रहे हैं, लेकिन किसी का interview लेते हुए, suppose कोई एक word है, और वो word बार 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 repeat हो रहा है, ठीक है, domestic violence की तरफ वो word indicate कर रहा है, तो यहाँ पर आपको ये करना है कि इस तरीके के word कौन कौन से हैं, क्या वो word मिलके एक main theme के अंदर, sub theme में आ रहे हैं, उनको ध्यान में रखना, content analysis करते हुए, now, next है हमारे पास, classifying responses, under main themes, अब ये जो, sub theme है, इन sub themes को बातना, main theme के अंदर, और responses के basis पर, प्रतिकरियाओं को वरगीकरत करना, next आएगा, हमारे पास, last है, qualitative analysis में, integrating themes और sub themes, and responses, into research, report, or narrative, अब ये जो, research report आप बना रहे हैं, इसके मूल पार्ट में, विशियों, उपविशियों, या प्रतिकरियाओं को एकिकरत करना, यहाँ पर आप एक ऐसा narrative कर रहे हैं, जो narrative आपकी research report को compile करेगा, तो जो भी main theme है, main theme के अंदर, क्या sub themes है, क्या-क्या, keywords आ indicate कर रहे हैं, क्या-क्या, और analysis करने की ज़वरत है, वो किया, और यह जितने भी responses थे, उनको main theme के अंदर आपने classify कर दिया, और बाद में, अपने report में integrate किया, यह काम किस तरीके से किया जाता है, देखे, content analysis है, teaching attitude में, content analysis में आपको बता चुका हूँ, एक video है, detail में, qualitative analysis में, content content का analysis कैसे किया जाता है, सबसे पहले researcher चीजों को समझने के लिए अपनी previous knowledge का use करता है, पूर्वग्यान का प्रियोग करता है, जो कि उसे literature review से मिला, या अपनी knowledge के basis पर, अपनी सहज व्रत्ती से मिला, जब कोई चीज समझ में नहीं आ रही है, तो वो use of references करता है, संदर्ब logical sequencing देगा, यह logical sequencing बहुत जरूरी है, ठीक है, एक narrative का रूप देगा, इस चीज को, ठीक है, this is how qualitative analysis is done, अब समझते हम quantitative aptitude numbers, संख्याओं की form में आपके पास में data है, ठीक है, तो data आपने collect कर लिया, अब दो तरीकी से आप analysis कर सकते हैं, या तो आपको खुद को अगर statistics आती है, आपके number of variables कम है research में, कम काम है, तो आप manual data analysis कर सकते हैं, खुद paper pencil calculator लेकर के, और नहीं तो फिर आप, अलग-अलग softwares हैं, आज कल तो बहुत software आ गए हैं, लेकिन एक software बहुत time से use होता है, अभी भी हो रहा है, और हमेशा होता रहेगा, SPSS, SPSS की full form है, statistical package for social sciences, और IBM का product है है, ठीक है, now, SPSS करता है, quantitative data analysis, मैंने आपको, scales of measurement वाली video में बताया था, SPSS काम शुरू होने से पहले, आप से पूछता है, कि आपका data, interval scale पर है, ratio scale पर है, किस scale पर है, आपका variable, ठीक है, now, दो तरीके से खाम करता है, ये small sample consider करता है, 30 से कम, अगर आपका data है, large sample consider करता है, अगर 30 से ज्यादा आपके पास में, participant थे, या group के members थे, now, दो तरीके से testing होती है, दो शब्द जान लीजिए, आप बहुत important है, question अप कहीं से भी आ सकता है, ठीक है, एक है, आपके पास parametric testing, जिसको बोलते है, प्राचलेक, पर एक्छन, ठीक है, parametric और दूसरी है, non-parametric, द difference यह है, कि parametric में, जो population है, आपकी, उस population की, जो parameters है, जो attributes है, या जो qualities है, वो आपको known होती है, जैसे अगर मैं कहूं कि population का mean, आपको idea है, population का SD के बारे में, आपको idea है, standard deviation, या qualities के बारे में, जिल संक्या समस्टी के बारे में, उपकलपना करते हुए, आपको कुछ ज्यान ह समझा चुका हूँ कि population क्या है, और उसमें से sample लिया हमने, तो जब इस sample पर हम research कर रहे हमको population statistics के बारे में, अगर मालूम है, तो हम parametric statistics यूज करेंगे, education और social sciences और psychology के बच्चो, दो तरीकी की test parametric में हम यूज करते हैं, आपका t-test और analysis of variance, analysis of variance, one way और two way, ठीक, one way हम main effect जानने के लिए, और अगर हमें कभी तीन variable है, interaction effect जानना है, तो हम to when over भी use कर लेते हैं, ठीक है जी, अब बर non parametric testing क्या है, पिछली वाली में क्या था कि population के बारे में, जो assumptions हैं, वो पता होंगी, लेकिन non parametric में, अगर population के बारे में assumptions नहीं मालूम है about the population, तो इस तरी ठीके की testing जब हम करते हैं, तो इसको non parametric बोलते हैं, आपके पास test है, काई वर्ग परीक्षण, काई स्क्वेर, median test, sign test, man whitney, u test, wilcoxen, pair signed, rank test, ठीक है, wilcoxen का योगम चिन श्रेणी परीक्षण, ठीक है दोस्तों, अब ये अलग-अलग test के नाम है, ठीक है, जिन बच्चों क के main paper में ये theory है, उन्होंने ये चीज़ें पड़ी भी होंगी, लेकिर अगर आप literature से हैं, किसी और subject से हैं, जिसमें statistics नहीं है, तो घबरानी की जुरूत नहीं है, इन नामों को समझ लेजिए, इन चीज़ों को समझ लेजिए, कि parametric testing क्या होती है, non parametric testing क्या होती है, ठीक है